हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि UPPSC, जिसे हम पीसीएस की परीक्षा भी कहते हैं, उन्होंने अपना नोटिफिकेशन अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है। जी हाँ, जो परीक्षा उनकी 2023 में होनी है उससे संबंधित। और ये मैं आपको पहले ही अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ कि जो वैकेंसी है वो टोटल है एक सौ तिहत्तर और परीक्षा कब होनी है और उसके साथ साथ कब से फॉर्म भरे जा रहे हैं, लास्ट डेट क्या है, इस सब के बारे में मेरे चैनल पर वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाकर देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे उसी क्रम में परीक्षा की योजना यानी कि exam pattern उनका कैसा होता है, कितनी परीक्षाएँ होती हैं, कितने घंटे की परीक्षा होती है, कितने नंबर के क्वेश्चन आते हैं, कैसे क्वेश्चन पेपर होते हैं, इन सब के बारे में बस वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आप देखिएगा उनके नोटिफिकेशन में परिशिष्ट फोर पर परीक्षा की योजना दी हुई है कि परीक्षा कैसी होगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए परीक्षा जो है 2023 वाली है और इनकी जो प्रतियोगिता की परीक्षा होती है वो तीन स्तर की होती है, याद रखिएगा तीन स्तर की होती है, प्री मेंस एंड इंटरव्यू। तो यहाँ पर हम तीनों विषय में बात करेंगे, कितने कितने नंबर के पेपर होते हैं और कैसे कैसे पेपर होते हैं। तो देखिए प्रारंभिक परीक्षा जो उनकी होती है वस्तुनिष्ठ यानी कि बहुविकल्पीय प्रकार के इसमें क्वेश्चन आते हैं, यानी कि क्वेश्चन दिया होगा उसमें चार ऑप्शन होंगे, उसको आपको एक ऑप्शन सही करना होगा और फिर जो गोल खाने वाली ओ एम आर शीट होती है उसको आपको खाने भरने होंगे। इस तरह का जो नॉर्मल पेपर्स ज़्यादातर होते हैं उस तरह का पेपर होगा। दूसरी होगी मुख्य परीक्षा। जब आप ये परीक्षा पास कर लेंगे तब आप मुख्य परीक्षा में जाएंगे, जो परंपरागत प्रकार की होती है, यानी कि जैसी जो रेगुलर हमारी क्लासेस जब बीए हम एमए ये बीकॉम या बीएससी करते हैं तो लिखित परीक्षा जिस तरह की होती है उसी तरह की वो परीक्षा होती है। क्वेश्चन आएंगे, आपको डिस्क्रिप्शन टाइप आंसर उसके देने होंगे। तीसरा इसका है वो है मौखिक परीक्षा, यानी कि जिसे हम इंटरव्यू कहते हैं। ये एक व्यक्तित्व परीक्षा होती है, आपका इसमें व्यक्तित्व का आकलन किया जाता है। तो तीन स्तर इनके हो गए परीक्षा की, आपको पता चल गया। अब आगे चलते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा में क्या-क्या होता है। ये देखिए प्रारंभिक परीक्षा जो इनकी है उसमें यहाँ पे दिया हुआ है, आपने ये प्रारंभिक परीक्षा के बारे में दिया हुआ है। इसमें दो अनिवार्य आपके प्रश्न होंगे, ये लिखा है। प्रश्न पत्र जो होंगे, प्रश्न पत्र आपके दो अनिवार्य होंगे, इसको याद रखिएगा। यानी कि आपको दो प्रश्न पत्र देने होंगे और प्रत्येक प्रश्न पत्र जो है आपका दो सौ अंकों का होगा, दो दो घंटे का होगा, ये भी लिखा है। यानी कि चार घंटे आपकी परीक्षा होगी, दो घंटे में एक प्रश्न पत्र और दो घंटे में दूसरा प्रश्न पत्र, दोनों ही वस्तुनिष्ठ और बहुविकल्पीय होंगे, ये भी लिखा है। और ओ एम आर शीट पर लिखा है, ये ओ एम आर शीट पर होगा जिसका उत्तर आपको देना होगा।
और ये लिखा है दो प्रश्न पत्र होंगे और क्रमशः यानी कि पहला जो होगा उसमें डेढ़ सौ प्रश्न होंगे और दूसरे प्रश्न पत्र में आपके सौ प्रश्न होंगे, इसको याद रखिएगा। पहले प्रश्न पत्र में आपके डेढ़ सौ होंगे प्रश्न और दूसरे में सौ होंगे। पहला जो प्रश्न पत्र होगा वो आपका सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह के बीच होगा, जिस डेट को भी होगा, और दूसरा प्रश्न पत्र आपका ढाई बजे से शुरू होगा और वो साढ़े चार बजे तक होगा, यानी कि दो दो घंटे दोनों प्रश्न पत्र को हल करने को मिलेगा। लेकिन प्रश्न जो हैं वो अलग हैं, पहले में डेढ़ सौ हैं और दूसरे में सौ हैं, इसको याद रखिएगा। और एक ही दिन परीक्षा होनी है, ये भी याद रखिएगा, दोनों पर दोनों प्रश्न पत्र की परीक्षा एक ही दिन होगी। ये लिखा देखिए, प्रारंभिक परीक्षा का जो द्वितीय प्रश्न पत्र है वो अहरकारी होगा, यानी कि उसको आपको पास करना अनिवार्य है, उसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे आपकी मेरिट में, लेकिन उसमें आपको न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा। वो प्रश्न पत्र उसमें कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं वो सब मैं आपको अगली अगली वीडियो में बताऊंगी। ये उसमें आपका पूरा जीएस का मैथ्स वगैरह और रीजनिंग सब आता है उसमें। तो तैंतीस प्रतिशत उसमें अंक लाना अनिवार्य होगा। जब आप इसमें पास हो जाएंगे तभी आपका प्रथम प्रश्न जो प्रश्न पत्र है वो चेक होगा। ये लिखा है, मूल्यांकन के उद्देश्य से अभ्यर्थियों को प्रारंभिक परीक्षा के दोनों प्रश्न प्रश्न पत्रों में सम्मिलित होना बाध्यकारी होगा, यानी कि दोनों आपको पेपर देने होंगे। अगर एक भी छूट गया तो आप उससे अहर नहीं रहेंगे, अनहर हो जाएंगे। ये देखिए लिखा है, अगर आपका एक भी परीक्षा पत्र आप प्रश्न पत्र आपने हल नहीं किया या आपने छोड़ दिया, दोनों परीक्षाएं आपको देनी होंगी। पहला प्रश्न पत्र भी हल करना होगा और दूसरा भी, एक ही दिन दोनों होते हैं तो आप दे दें। उसके बाद ये लिखा है देखिए, जो मैंने आपको बताया था, अभ्यर्थियों की योग्यता क्रम यानी कि जो मेरिट आपकी बनेगी वो प्रारंभिक परीक्षा के प्रथम प्रश्न पत्र के अंक, यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र मैंने आपको बताया केवल अहरकारी होगा, उसमें तैंतीस परसेंट अंक लाना ही ज़रूरी है। जब वो आप पास हो जाएंगे तो आप प्रश्न प्रश्न पत्र आपका चेक होगा, उसमें जो अंक आएंगे उसके अकॉर्डिंग मेरिट बनेगी। अगर आप मेरिट उनकी जो कट ऑफ जाती है उस कट ऑफ में आप फंस जाते हैं, मतलब पास माने जाते हैं, फिर आपको जो द्वितीय मुख्य परीक्षा जो जिसे माना गया है द्वितीय स्तर की परीक्षा, उस वो देने को मिलेगी। तो अब आ जाते हैं यहाँ पे, जब अगर आप प्रथम स्तर के पड़ाव को पास कर लेंगे फिर आप द्वितीय स्तर के पड़ाव पे आएंगे, यानी कि जो मुख्य परीक्षा होगी वो किस तरह की होगी उसके ऊपर यहाँ पर पूरा मैं आपको बताऊंगी, बस वीडियो में बने रहिएगा। और उसके बारे में देखिए लिखा भी है कि पाठ्यक्रम क्या होगा, परिशिष्ट छः में दिया है। तो ये देखिए इसमें जो प्रश्न पत्र हैं डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन के आंसर आपको लिखने हैं।
पहला इसमें है सामान्य हिंदी का, आपको दिख रहा है पहला प्रश्न पत्र सामान्य हिंदी का है और दूसरा प्रश्न पत्र जो है आपको निबंध का दिख रहा है और जो डेढ़ डेढ़ सौ अंक का है, याद रखिएगा, डिस्क्रिप्टिव ही हैं इसको। फिर इसके बाद आपका आ जाता है तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, यानी कि ये जो छः प्रश्न पत्र हैं आपके, ये सब सामान्य अध्ययन के होंगे और जो दो दो सौ अंकों के होंगे, आप देख लीजिएगा यहाँ पे ये सब दो दो सौ अंकों के हैं। और याद रखिएगा इससे पहले जब परीक्षा हुई थी लास्ट ईयर तक, मतलब इसी साल बदलाव हुआ है इस मुख्य परीक्षा में कि जो बाद के ये जो सातवां आठवां सामान्य अध्ययन का प्रश्न पत्र जोड़ा गया है, इससे पहले ये हमारा ऑप्शनल सब्जेक्ट होता था। हम जो सब्जेक्ट चूज़ करते थे कि हमें हिंदी देनी है या हमें बायोलॉजी लेनी है या भौतिक विज्ञान लेनी है, ऐसे उस सब्जेक्ट के दो पेपर होते थे ये वाले, उनको हटा दिया गया है, ऑप्शनल को हटा दिया गया है आपके, और उसकी जगह सामान्य अध्ययन के ही दो प्रश्न पत्र लगा दिए गए हैं। याद रखिएगा ये भी दो दो सौ अंकों के ही हैं। ये बदलाव हुआ है और इससे संबंधित एक वीडियो मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। पूरा पूरा व्यू हम मैंने क्लियर किया है कि कैसे बदलाव हुआ है, क्यों बदलाव हुआ है, वो आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको टोटल नंबर आपको समझ गए होंगे, ये बारह सौ नंबर हो गए ये टोटल, और ये तीन सौ ये यानी कि पंद्रह सौ नंबर का ये आपका पेपर होता है, याद रखिएगा। ये पूरा डिस्क्रिप्टिव टाइप का आपका पंद्रह सौ नंबर का पेपर होता है। और इसके बारे में ये देखिए लिखा है कि ये परंपरागत प्रकार का यानी कि डिस्क्रिप्टिव है। हर प्रश्न पत्र के लिए आपको तीन घंटे मिलेंगे। सामान्य अध्ययन के प्रत्येक प्रश्न पत्र के लिए दो सौ अंक हैं और तीन घंटे वाले जो प्रश्न पत्र की परीक्षा का समय है साढ़े नौ से साढ़े बारह है। अपराह्न दो बजे से साढ़े पाँच बजे तक होगा, ये भी है। इसमें यह है कि आपका जो तीन घंटे वाले प्रश्न पत्र होंगे उसमें एक दिन में दो पेपर होंगे, एक साढ़े नौ से साढ़े बारह और एक दो बजे से पाँच बजे तक, इसमें याद रखिए। और इसमें ये देखिए यहाँ पे लिखा है कि अभ्यर्थी से सामान्य हिंदी के प्रश्न पत्र में न्यूनतम अंक प्राप्त करने की अपेक्षा की जाएगी, जो यथास्थिति शासन जो यथास्थिति शासन या आयोग द्वारा आधार अवधारित किए जाएंगे। यानी कि अगर शासन ने कह दिया कि हिंदी में इतने नंबर लाने हैं तो उतने न्यूनतम अंक आपको हिंदी में लाने होंगे, तभी आपको पास माना जाएगा, तभी आपकी मेरिट बनेगी। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे और सब्जेक्ट में बहुत अच्छे नंबर हैं लेकिन हिंदी में हम नहीं ला पाए उतने नंबर जो शासन के द्वारा अवधारित किए गए हैं, तो इसको ध्यान में रखना है। तो यानी कि आपकी दो परीक्षाएं हो गई, अगर आप मुख्य परीक्षा में भी पास हो जाते हैं, ये ऐसा होगा भी, आप बस पॉजिटिव सोचिए, फिर आपका होगा इंटरव्यू, जिसे कहते हैं व्यक्ति व्यक्तित्व परीक्षा या साक्षात्कार। ये सौ अंकों का होता है। इसमें क्या है, परीक्षार्थी के ये पूछा जाता है सामान्य जागरूकता, उसकी बुद्धि, चरित्र, अभिव्यक्ति की क्षमता, व्यक्तित्व, सेवा के लिए सामान्य जो भी उपयुक्त दृष्टि से रखते हुए जो क्वेश्चन है, अभिरुचियाँ हैं, इनके बारे में पूछा जाता है और ये सौ नंबर का होता है इंटरव्यू। इसमें भी आप जो मार्क्स ऑब्टेन करेंगे उसके बाद फिर मेरिट बनती है। जब आप उस मेरिट में आते हैं, पास हो जाते हैं, फिर आपको एक बहुत अच्छी जॉब मिलती है, ऑफिसर ग्रेड की जॉब मिलती है। तो आपको समझ में आ गया कि तीन स्तर की परीक्षा होती है। इसमें पहली प्रारंभिक परीक्षा जो ऑब्जेक्टिव टाइप, फिर मेंस होते हैं। मेंस में आपके आठ पेपर होते हैं, जिसमें हिंदी में आपको न्यूनतम अंक लाना अनिवार्य होता है, जो शासन मानता है कि इतने अंक लाना ज़रूरी है। उसके बाद आपका सौ नंबर का इंटरव्यू होता है। तो इन इस तीन स्तर आपको पार करने होंगे इस एक अच्छी सी जॉब पाने के लिए। परिशिष्ट पोस्ट पर आप देख लीजिएगा, जो आ, लोक सेवा आयोग यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो वेबसाइट पर पूरा जो नोटिफिकेशन अपलोडेड है उसमें आप जाके खुद भी कंफर्म कर सकते हैं दोस्तों। तो कैसा exam pattern है, क्या बदलाव हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये सब मैंने आपको बता दिया। बस इसी के अनुसार पढ़ाई करिए। सिलेबस के बारे में एक अगली वीडियो लेके आऊँगी दोस्तों। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में।